हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम हिमांशु गुप्ता है और PhysicsWallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। माइंड मैप के इस सेशन में आज हम बहुत ही छोटे चैप्टर को रिवाइज करने जा रहे हैं with the help of mind map. इस चैप्टर का नाम है electromagnetic waves. ये चैप्टर जितना छोटा है उतना ही आपके लिए आसान भी है, क्योंकि इस चैप्टर में हमें बहुत बेसिक बातें करनी है electromagnetic waves के रिगार्डिंग, और इस चैप्टर से हर साल जेईई मेंस में एक सवाल आपका आता ही आता है। तो भाई बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है आपका वो 4 मार्क्स सिक्योर करने की, ठीक है। चलिए भाई, तो बहुत ही शॉर्ट में हम लोग इस चैप्टर को रिवाइज करते हैं, समराइज करते हैं, जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उन सभी को हम यहां पर कवर करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आज के चैप्टर में, आज के सेशन में हम क्या क्या कवर करने जा रहे हैं इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आज के इस सेशन में हम electromagnetic waves की प्रॉपर्टीज के बारे में जानेंगे कि electromagnetic waves की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। इसके बाद हम डिस्प्लेसमेंट करंट के बारे में जानेंगे, डिस्प्लेसमेंट करंट क्या होता है, किस तरीके से डिफाइन किया गया है, और फिर हम बात करेंगे मैक्सवेल्स इक्वेशंस की, वो 4 फेमस इक्वेशंस जिन्होंने ये प्रूव किया कि जो हम लाइट जिसके हेल्प से हम देखते हैं वो एक पार्टिकल नहीं बल्कि एक वेव है, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे एनर्जी और इंटेंसिटी की, एक ईएमएफ वेव की, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की, ठीक है। और बाद में बात करेंगे हम पॉइंटिंग वेक्टर के बारे में, ठीक है। चलिए भाई, तो सबसे पहले हाँ जी, तो electromagnetic waves होती क्या हैं? Electromagnetic waves basically electric field और magnetic field, oscillating electric field और मैग्नेटिक फील्ड के कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। हम चाहे जिस वेव के थ्रू देखते हैं, यानी कि विजिबल रेज हो गई, चाहे अल्ट्रावायलेट रेज हो गई, चाहे इंफ्रारेड वेव्स हो गई, कोई भी वेव हो, आप एक्सरे ले लो, रेडियो वेव्स ले लो, ठीक है। हाँ, alpha rays, cathode ray, anode ray, these are not electromagnetic waves. Electromagnetic waves कैसी हैं? जो ये इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड से बनी है, ठीक है। तो ये बेसिकली फील्ड्स हैं, इलेक्ट्रिक और oscillating electric and magnetic fields हैं जो कि एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, और ये स्पेस में स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करते हैं, यानी कि 3 × 10⁸ मीटर पर सेकंड से ट्रेवल करते हैं। चाहे वो आपकी लाइट रे हो या रेडियो वेव हो, सारी की सारी electromagnetic waves वैक्यूम में सेम स्पीड से ट्रेवल करती हैं। मीडियम अगर आ जाता है तो स्पीड क्या हो जाती है, कुछ कम हो जाती है, लेकिन अभी मैं बात कर रहा हूं वैक्यूम की। वैक्यूम में क्या है, आपकी स्पीड सबकी सेम रहती है।
ध्यान दीजिएगा, ये जो है electromagnetic waves में पार्टिकल्स नहीं होते हैं, there are no particles having finite mass, ठीक है। अगर हम मानते भी हैं तो फोटॉन्स मानते हैं, और फोटॉन्स क्या होते हैं, फोटॉन्स मासलेस होते हैं, ठीक है, उनका रेस्ट मास जीरो होता है। अगर मैं किसी चार्ज को, अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड क्रिएट किस तरीके से की जाती है, सबसे पहले यहां देखिएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड का कॉम्बिनेशन है, और ये दोनों ही फील्ड एक दूसरे के कैसे हैं, परपेंडिकुलर हैं। अगर मैंने ये ग्रीन फील्ड बताया है, जो ग्रीन प्लेन है ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इसके परपेंडिकुलर क्या है, रेड वाला आपका मैग्नेटिक फील्ड है। एक और ध्यान देने वाली बात जो कि बच्चे अक्सर गलती करते हैं, उनको ऐसा लगता है कि सर जब इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम होगा तो मैग्नेटिक फील्ड मिनिमम होगा या जीरो होगा, और सर जब मैग्नेटिक फील्ड मैक्सिमम होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगा। मतलब सर एनर्जी आपस में एक्सचेंज हो रही है ना, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में एनर्जी आपस में एक्सचेंज हो रही है, तो सर एक मैक्सिमम दूसरा मिनिमम ऐसा होना चाहिए था। जी नहीं, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों एक साथ मैक्सिमम अचीव करते हैं। अगर आप यहां देखेंगे तो दोनों एक साथ मैक्सिमम अचीव कर रहे हैं, ये मैक्सिमम तो ये भी मैक्सिमम, और एक साथ ही मिनिमम अचीव करते हैं, ठीक है, एक साथ ही जीरो होते हैं। बेसिकली एनर्जी ट्रांसफर हो रही है ना, ठीक है, हर जगह एनर्जी सेम नहीं है। चलो भाई, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ऐसा नहीं कि एक मैक्सिमम तो दूसरा मिनिमम, दूसरा मैक्सिमम तो एक मिनिमम, ऐसा नहीं है। दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एक साथ मैक्सिमम और एक साथ मिनिमम लेते हैं। सर ये प्रोड्यूस कैसे होते हैं? जब एक चार्ज रेस्ट पर होता है तो क्या प्रोड्यूस करता है? खाली इलेक्ट्रिक फील्ड। अगर वही चार्ज कांस्टेंट वेलोसिटी से जाता है तो क्या प्रोड्यूस करता है? Electric field as well as magnetic field. लेकिन अगर वही चार्ज आपका ऑसिलेट करने लगे या एक्सेलरेट करने लगे तो आपकी electromagnetic waves जनरेट होती हैं। जिस फ्रीक्वेंसी से चार्ज आपका ऑसिलेट करेगा उसी फ्रीक्वेंसी की वेव, electromagnetic वेव जनरेट होती है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बेसिकली क्या है? कोई भी इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड का प्रोपेगेशन है थ्रू स्पेस, ठीक है। चलिए भाई, अब बात करते हैं ये डिस्प्लेसमेंट करंट क्या है और उसकी जरूरत क्या पड़ी, ठीक है। बेसिकली हम ये मान रहे थे कि यार मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड एक दूसरे के आइडेंटिकली बिहेव करना चाहिए, ठीक है। साइंटिस्ट का ये मानना था कि यार जैसा इलेक्ट्रिक फील्ड बिहेव करता है वैसा ही मैग्नेटिक फील्ड भी बिहेव करना चाहिए, ठीक है। तो उन्होंने कहा यार जब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, मतलब जैसे मैंने कहा कि जब इलेक्ट्रिक फील्ड का चेंज जब हम करते हैं, ठीक है, तो जैसे मैग्नेटिक फील्ड का चेंज करने पर आपको क्या मिलता है? करंट मिलता है, फैराडेज लॉ। उन्होंने बोला था जब जब किसी भी कंडक्टर या किसी लूप के थ्रू मैग्नेटिक फील्ड चेंज करूंगा या मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करूंगा तो क्या होता था? इलेक्ट्रिक फील्ड या करंट जनरेट होता था, ठीक है। मतलब मैग्नेटिक फील्ड को चेंज कराने पर इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है। तो साइंटिस्ट का यह मानना था कि फिर जरूर इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज कराने पर मैग्नेटिक फील्ड चेंज होना चाहिए, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होना चाहिए। तो उन्होंने ये माना कि यार ऐसा होना तो चाहिए, लेकिन कहीं दिख नहीं रहा था, ठीक है। और मैक्सवेल का ये बहुत स्ट्रांग मानना था कि ऐसा होना ही होना है, ठीक है। तो मैक्सवेल ने जब एम्पियर सर्किटल लॉ देखा, इन्होंने बोला कि यार मूविंग चार्ज करंट फ्लो करता है, करंट प्रोड्यूस करता है, मूविंग चार्ज की वजह से मैग्नेटिक फील्ड भी आता है, तो मूविंग चार्ज की जगह अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड बोल दूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड से भी मैग्नेटिक फील्ड आना चाहिए। और ये एक्सपेरिमेंट कर ही रहे थे कि उन्होंने एम्पियर सर्किटल लॉ में एक फ्लॉ ढूंढा, ठीक है, और वो फ्लॉ ये था कि अभी तक हमने कभी भी इलेक्ट्रिक फील्ड को चेंज नहीं करा के देखा था, ठीक है, लेकिन जैसे ही मैक्सवेल ने इलेक्ट्रिक फील्ड को चेंज कराया तो एकदम से मैग्नेटिक फील्ड चेंज जनरेट होने लगा। मतलब जैसे मैग्नेटिक फील्ड चेंज कराने पर इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता था, वैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज कराने पर इस बार उल्टा हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा है। और उसी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट को जस्टिफाई करने के लिए इन्होंने इलेक्ट्रिक फील्ड के चेंज को एक नया नाम दिया, उसको नाम दिया है डिस्प्लेसमेंट करंट। डिस्प्लेसमेंट करंट कैसे डिफाइन किया? डिस्प्लेसमेंट करंट इन्होंने बोला rate of change of magnetic flux epsilon naught d phi E by dt के बराबर होता है। अगर मान के चलो आपका एक कैपेसिटर है और इस कैपेसिटर को आप चार्ज कर रहे हैं, ठीक है, तो मतलब क्या है, देखो इस वाली प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, इस वाली प्लेट पर नेगेटिव चार्ज आ रहा है। इन चार्जेस की वजह से यहां जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये बार बार क्या हो रहा होगा, बदल रहा होगा, ठीक है। और जब ये इलेक्ट्रिक फील्ड बदल रहा था तो इन्होंने ऑब्जर्व किया कि इस रीजन में कुछ मैग्नेटिक फील्ड जैसा भी जनरेट हो रहा था, ठीक है। जैसे इस वायर था तो वायर के यहां पर चारों तरफ क्या होगा, यहां पर सर एक मैग्नेटिक फील्ड आता है। मैंने कहा हां बिल्कुल आता है। वो मैग्नेटिक फील्ड किस वजह से आता है? वो मैग्नेटिक फील्ड आता है इस वायर के करंट की वजह से, ठीक है। याद है किसी भी वायर में अगर करंट फ्लो करता है तो उस वायर के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाता है। तो सेम उन्होंने बोला कि यार ठीक इसी तरीके से यहां पर जब इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज हो रहा है तो इस लूप में, ये जो बीच में हमने एक इमेजिनरी लूप बनाई है ना, इसके अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा था। इस मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या निकाली, तो इन्होंने बोला कि यार ये जो मैग्नेटिक फील्ड है सबसे पहले इसकी वैल्यू होती है, ठीक है, magnetic field is equals to B dot dl, Ampere circuital law लगाया तो is equals to mu naught into displacement current, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट करंट इन्होंने कैसे डिफाइन किया, epsilon naught rate of change of electric flux. तो अगर मुझे यहां पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स डिफाइन करना है तो इस वाली लूप से electric flux will be defined as E electric field into dA का इंटीग्रेशन। और सिंस अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है तो आप सीधा सीधा लिख सकते हो E into area, ठीक है। तो इन्होंने बोला E into area, तो भाई इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना हो जाएगा, एक मिनट, ये d phi by dt नहीं, D ये हो जाएगा, ठीक है। तो this will be equal to electric field dot dA का इंटीग्रेशन, ठीक है। और अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड डॉट dA का इंटीग्रेशन आ गया तो E into A, ठीक है। अब यहां पर इन्होंने क्या किया, इन्होंने E into A की वैल्यू इसका डिफरेंशिएशन रख दिया, ठीक है। जैसे जैसे तो एरिया कांस्टेंट है, तो जैसे ही इन्होंने डिफरेंशिएट किया तो rate of change of electric flux कितना आ गया, area A into dE by dt, ठीक है, area A into dE by dt। Since ये चार्ज हो रहा था तो लगातार इस पर चार्ज बढ़ रहा था, Q बढ़ रहा था, तो Q बढ़ रहा था तो dE by dt भी आएगा, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, it is equals to sigma upon epsilon naught, या फिर उन्होंने बोल दिया कि ये होता है Q upon epsilon naught A। और सिंस Q किससे बढ़ेगा तो dI by I is equals to dQ by dt, तो इन्होंने भाई ये क्या बोल दिया, इसको डिफरेंशिएट कर दिया, और इससे जो रिजल्ट निकाला वो आया था ये, ठीक है। वो क्या आया था कि अभी तक हमने बात करी थी एम्पियर सर्किटल लॉ में कि किसी भी लूप से जो करंट, जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है B dot dl is equals to mu naught into I inside, जो उसके अंदर से आई पास हो रहा था। अब इन्होंने इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई कर दिया, मैक्सवेल ने एम्पियर सर्किटल लॉ को थोड़ा सा और मॉडिफाई किया और उन्होंने ये बोला कि ये तो होता ही होता है, साथ में एक और करंट होता है जिसका नाम है डिस्प्लेसमेंट करंट, और इस डिस्प्लेसमेंट करंट की वैल्यू क्या होती है, epsilon naught d phi E by dt। ये क्या है, rate of change of flux है, ठीक है। और फ्लक्स कितना आ गया, फाई क्या हो जाएगा, ई इंटू ए, तो इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो क्या आ जाएगा, A into dE by dt, ठीक है। और dE by dt क्या होता है, dQ by dt के बराबर होता है। तो ये this will be equals to, ठीक है, आप चाहो तो इसको अब ऐसा भी लिख सकते हो, A into dE by dt, electric field क्या है, Q upon epsilon naught A, Q upon epsilon naught A का differentiation A into d by dt of Q by epsilon naught A। Since area दोनों बराबर लिए हैं तो ये कैंसिल हो गया, dQ by dt क्या आ गया, करंट आ गया, करंट बाई एप्सिलॉन not, ठीक है। और ये वापस से वही बन गया आई बाई एप्सिलॉन not, और ये IC बराबर हो गया, ठीक है। तो जब एरिया सेम है, अगर आपने जो लूप का एरिया लिया है ये प्लेट्स के एरिया के बराबर है, इस कंडीशन में आपका कंडक्शन करंट यानी कि ये वाला करंट और डिस्प्लेसमेंट करंट कैसा होता है, सेम होता है, ठीक है। कई बार इससे सवाल आ चुका है कि आपसे ये एरिया पूछ लेगा और बोलेगा इन दोनों के बीच में रिलेशन निकाल दीजिए, या एरिया आधा कर देगा तो बोलेगा रिलेशन निकाल दीजिए, ठीक है। अगर एरिया बराबर है तो दोनों बराबर हो जाएंगे, अगर एरिया आधा है तो आप उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे a/2 कर देना, ठीक है, इसको यहाँ पे a/2 से रिप्लेस कर देना और सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए भाई, अब इसके बात करते हैं मैक्सवेल्स इक्वेशंस की। तो मैक्सवेल का बिगेस्ट अचीवमेंट ये था कि मैक्सवेल ने ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इक्वेशंस को एक साथ ला करके सॉल्व किया और उन्होंने ये प्रूव किया कि जब जब इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड या जब जब चार्ज एक्सेलरेट करेगा तब तब एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वो जनरेट करेगा। ठीक है, ये मैक्सवेल का बिगेस्ट अचीवमेंट था। और इन्होंने बेसिकली क्या किया, हमारी जो ऑलरेडी चार एग्जिस्टिंग इक्वेशंस हैं उनको कंबाइन करके सॉल्व किया। सॉल्यूशन हमारे सिलेबस में नहीं है, सिर्फ इक्वेशंस हैं। पहली इक्वेशन मैक्सवेल की क्या है, गॉस लॉ जो हम इलेक्ट्रिक फील्ड में पढ़ते हैं कि E dot ds is equals to Q inside by epsilon naught, total flux is equals to total electric flux is equals to Q inside upon epsilon naught. Second law क्या था, सेकंड गॉस लॉ था मैक्सवेल्स फील्ड के लिए, since sorry Maxwell field, sorry magnetic field के लिए, electric Gauss law for magnetic field, basically electric flux magnetic field के लिए। सिंस मैग्नेट का मोनोपोल बनाना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, तो इन्होंने बोला कि यार B dot ds is equals to 0। Behaviour same था लेकिन इसके मोनोपोल्स हो नहीं सकते थे मैग्नेटिक चार्ज के, ठीक है, मैग्नेटिक पोल्स के, तो इसीलिए इन्होंने बोला B dot ds is equals to 0, इसके बराबर होगा। थर्ड लॉ है Faraday's law of electromagnetic induction. ठीक है, ये क्या बोलता है, ये बोलता है E dot dl is equals to rate of change of magnetic flux. अगर किसी लूप से आपने मैग्नेटिक फील्ड वेरी कराया तो उसके अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड भी जनरेट होगा। और fourth, Ampere's Maxwell circuital law, ये बेसिकली एम्पियर्स लॉ को हमने क्या किया है, एम्पियर्स सर्किटल लॉ को मैक्सवेल ने मॉडिफाई किया और इन्होंने बोला rate of change of B dot dl is equals to, किसी भी लूप के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा B dot dl is equals to mu naught into conduction current plus displacement current. ठीक है, इन चारों इक्वेशंस को कंबाइंड फॉर्म में हम मैक्सवेल्स इक्वेशन के नाम से जानते हैं। अगली बात आती है properties of electromagnetic waves. Electromagnetic waves की क्या प्रॉपर्टीज हैं, क्या खास बातें हैं। सबसे पहली बात, दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड क्या होते हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। Both of them are in same phase. तो अगर मैं एक की इक्वेशन लिखता हूं E naught sine k x minus omega t, तो दूसरे की इक्वेशन अपने आप हो जाएगी B naught sine k x minus omega t. ठीक है, दोनों की इक्वेशन हमेशा इस तरीके की रहेगी, दोनों का फेज डिफरेंस क्या होगा, जीरो, बस प्लेन अलग अलग होगा। अगर ये मैं लिखता हूं, ये हो गया हमारा जे कैप में, if this is in j cap, तो ये हो जाएगा हमारा के कैप में, इस टाइप से। ठीक है, और same phase perpendicular to each other. ठीक है, अगर मुझे किसी वेव के प्रोपेगेशन की डायरेक्शन निकालनी है तो direction is given by E vector cross B vector. अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड से मैग्नेटिक फील्ड तक फिंगर्स कर्ल करूंगा, अगर मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड से मैग्नेटिक फील्ड तक फिंगर्स कर्ल करी तो जो थंब की डायरेक्शन होगी that will show you the direction of propagation of wave.
अब वेव की एनर्जी कितनी होती है? तो एवरेज एनर्जी किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की होती है half epsilon naught E naught square या B naught square by 2 mu naught, दोनों बातें बिल्कुल सेम है। अब कई बार ऐसा होता है कि आपको ई not maximum amplitude की जगह एवरेज एम्पलीट्यूड देता है, ठीक है, मतलब क्या ई √2 वाला, RMS वाला, तो क्या करते हैं फिर वही ई बाई √2, ठीक है। अगर आपसे खाली ई बोल दिया तो that will be equals to E naught by √2। कभी कभी RMS वाली वैल्यू भी दे देता है, ठीक है, तो ये इसको रख देते हैं, तो भाई E naught by √2 कर देंगे, ठीक है, तो ई नॉट क्या हो जाएगा √2 ई, तो ये हो जाएगा एप्सिलॉन not E square, ठीक है। चलिए भाई, तो इस तरीके से भी सोच सकते हैं। अगली चीज है, ठीक है, और ध्यान दीजिएगा ये energy per unit area per unit volume है, ठीक है। चलो, energy per unit volume is equally distributed. Electric field और मैग्नेटिक फील्ड की एनर्जी क्या होती है? बराबर बराबर होती है, ठीक है। तो इसमें अगर मैं बात करूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड की एनर्जी क्या होगी? 1/4 epsilon naught E naught square. Magnetic field की एनर्जी होगी 1/4 B naught square by 2 mu naught, ठीक है, या B naught square by 4 mu naught, इसके बराबर होगी। चलिए भाई, अगली चीज बात करते हैं speed of wave in vacuum. Vacuum के अंदर स्पीड क्या होगी? तो speed is given by omega by k, जो कि हमारी वेव इक्वेशन से भी आती है, या E naught by B naught, ठीक है। आप इसको याद कर रख सकते हो, electric field is equals to B naught into C. अगर मुझे इन दोनों के बीच में कभी कभी क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड दे देता है, वैक्यूम में बात कर रहा हूं ध्यान दीजिएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड दे देता है, मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, या मैग्नेटिक फील्ड दे देता है और इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, ठीक है। तो E naught by B naught दोनों का रेशियो किसके बराबर होता है? C के बराबर होता है, या E is equals to B into C, electric field is equals to magnetic field into C, ठीक है। चलिए भाई, ये आ जाएगा और इसी की वैल्यू बराबर होती है 1 upon under root mu naught upon mu naught into epsilon naught के बराबर। तो speed of light, speed of any electromagnetic in wave in vacuum is given by 1 upon root mu naught into epsilon naught. अगर यही मीडियम हो जाता तो उस मीडियम का परमिएबिलिटी और उस मीडियम का परमिटिविटी लेते, ठीक है। चलिए भाई, बात करते हैं इंटेंसिटी के बारे में। इंटेंसिटी क्या है? Energy per unit area per unit time को हम बोलते हैं intensity, and this is equal to half epsilon naught E naught square into C या फिर B naught square C by 2 mu naught. बस कुछ एनर्जी में C का स्पीड ऑफ लाइट का और मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो एवरेज एनर्जी में स्पीड ऑफ लाइट का मल्टीप्लाई कर दूंगा तो आपको इंटेंसिटी भी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए भाई, अगली चीज बात करते हैं रेडिएशन प्रेशर के बारे में। रेडिएशन प्रेशर क्या होता है? तो रेडिएशन प्रेशर बेसिकली लाइट कोई भी हो या कोई भी आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हो, अगर वो किसी भी चीज से टकराती है तो उस पर प्रेशर एग्जर्ट करेगी। कितना प्रेशर एग्जर्ट करेगी? अगर वो कंप्लीटली एब्जॉर्ब हो जाती है तो I by C, intensity upon speed of light, where intensity is equals to Half epsilon naught mu naught square into C, half epsilon naught E naught square into C। आप चाहे तो इसके बराबर भी यहाँ पे रख सकते हैं, डिवाइडेड बाई सी कर सकते हैं, ठीक है, या फिर 2I by सी, अगर कंप्लीटली रिफ्लेक्ट हो जाती है तो 2I by सी के बराबर प्रेशर एग्जर्ट करेगी, ठीक है। अगली चीज मोमेंटम। हर एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के पास मोमेंटम होता है, ऑल्दो फोटॉन्स के पास कोई रेस्ट मास नहीं होता, फिर भी मोमेंटम कैरी करते हैं। कितना? U by C, energy per unit, energy density upon C, ठीक है, इतना मोमेंटम होता है। इसके बाद बात करते हैं पॉइंटिंग वेक्टर के बारे में। पॉइंटिंग वेक्टर बेसिकली एक वेक्टर है जो कि ये बताता है कि आपकी वेव जो है किस डायरेक्शन में प्रोपेगेट कर रही है, कितनी एनर्जी लेकर के जा रही है, ठीक है। तो energy per unit area per unit time in the direction, basically ये इंटेंसिटी ही है लेकिन एक डायरेक्शन के साथ है, ठीक है, इसलिए वेक्टर फॉर्म में। तो इसका फॉर्मूला क्या है? E cross B divided by mu naught, this is defined as Poynting vector, ठीक है। E vector electric field vector cross B vector divide by mu naught. कई बार आपको इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दे देगा और डायरेक्शन पूछ लेगा कि वेव के प्रोपेगेशन की डायरेक्शन निकाल दीजिए, तो सीधा सीधा कुछ नहीं करना है, E cross B जिस डायरेक्शन में होगा that will be the direction of propagation of wave, ठीक है। आपके electromagnetic waves में बस इतनी सी ही इंपॉर्टेंट बातें हैं और इन्हीं बातों के ऊपर आपको बहुत सिंपल सा क्वेश्चन बना करके देगा जो कि आप इजीली बना आएंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, all the best, thank you.